यूके गवर्नमेंट की तरफ से पांच बहुत बड़े अपडेट, जिसमें से तीन एकदम फाइनल है और लास्ट के दो अभी जो हैं वो प्रपोज किए गए हैं उनकी पार्लियामेंट के अंदर। वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना क्योंकि जो लास्ट के दो हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ये आज की वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि गवर्नमेंट के जो पांच बड़े चेंजेस आए हैं यूके गवर्नमेंट की तरफ से वो क्या क्या हैं। जो सबसे पहला पॉइंट है वो आपका आता है स्टूडेंट वीज़ा से रिलेटेड। तो स्टूडेंट वीज़ा आपको पता होगा काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ यूके के अंदर डिपोर्ट हो रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ आ रहे हैं स्टूडेंट्स को यहाँ पर, और काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी है कि अगर स्टूडेंट ने अपनी एजुकेशन जो है वो कंप्लीट भी कर ली तो आगे जॉब्स का क्या होगा। तो जो पहला जो अपडेट है वो जो गवर्नमेंट की तरफ से निकल कर आया है वो ये है कि आने वाले टाइम के अंदर मे बी वो क्राइटेरिया जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दें। तो आइलेट्स के जो नंबर्स हैं, इंग्लिश का जो टेस्टिंग सिस्टम है जिसके बिहाफ पे आपको डिग्री के अंदर एडमिशन मिलता है वो शायद वो बढ़ा दें, या फिर ये हो सकता है कि जो आपके डिग्रीज़ है और ये सब जितने भी आपके सपोर्टेड डॉक्यूमेंट्स हैं, फंड्स हैं, एविडेंस हैं, उनको चेक करने में वो और ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करें, जिसके लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की टेस्टिंग करेंगे तो उसमें फ़िल्टर आउट कर सकें बच्चों को, और उतने ही कम हो जाएंगे बच्चे जिनको स्टूडेंट वीज़ा के लिए अप्रूवल मिलेगा यूनिवर्सिटीज़ से। नेक्स्ट जो बड़ा अपडेट निकल के आता है वो आता है आपका टीयर टू वीज़ा, क्योंकि यहाँ पर अभी क्या हो रहा था, गवर्नमेंट की तरफ से निकल कर आया काफ़ी सारे जो लोग हैं वो दूसरी कंट्रीज से यहाँ पे आकर स्टूडेंट वीज़ा पे अपना स्पॉन्सर जॉब सर्च करके टीयर टू वीज़ा के ऊपर कन्वर्ट करा रहे थे और डिग्री जो है वो अपनी बीच में ही छोड़ रहे थे। तो गवर्नमेंट ने इसका एक वे अराउंड ये निकाला है कि जब तक आप अपना स्टूडेंट कोई, अगर आप मास्टर्स करने आ रहे हैं, अपनी पीएचडी करने आ रहे हैं या इवन बैचलर्स भी करने आ रहे हैं, तो आप अपना जो वीज़ा है वो बीच में हॉल्ट करके टीयर टू वीज़ा के ऊपर कन्वर्ट नहीं कर सकते, स्पॉन्सरशिप जॉब के ऊपर कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो ये एक बहुत ही बड़ा अपडेट है और काफ़ी सारे जो हैं इसकी वजह से कॉलेजेस जो है वो कंप्लेंट कर रहे थे कि वो फ़ीस पूरी आप अपनी कंप्लीट कर नहीं पा रहे थे। तो ये जो लोग हैं बीच बीच में ही अपनी एजुकेशन जो है वो छोड़ करके डायरेक्टली जॉब सर्च करने में लग जाते हैं और स्पॉन्सर जॉब के लिए अप्लाई कर देते हैं और अपना वीज़ा कन्वर्ट कर देते हैं। नेक्स्ट जो बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है गाइस वो आ रहा है डिपेंडेंट वीज़ा के लिए। तो डिपेंडेंट वीज़ा का जो नया क्राइटेरिया है गवर्नमेंट की तरफ से वो छह अप्रैल से अभी लागू हो चुका है। तो उसके अंदर आप क्या है, अगर आप यूके के अंदर आप बैचलर्स और मास्टर्स डिग्री करने आ रहे हैं तो मोस्ट केसेस में आप अपने डिपेंडेंट्स को नहीं लेकर आ सकते। वो जो केस है अभी के लिए आप अपने डिपेंडेंट्स को लेकर आ सकते हैं, लेकिन उसमें भी एक कैच है। तो उसमें कैच ये है कि अगर आप गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड कोई कोर्स करने आ रहे हैं यूके के अंदर, आप डेंटिस्ट से रिलेटेड आप कोई कोर्स करने आ रहे हैं, मेडिसिन के अंदर कोई कोर्स करने आप आ रहे हैं यहाँ पर, तो कोर्स के अंदर आप अपने डिपेंडेंट्स को ला सकते हैं। तो वो आप अपना अप्लाई करने से पहले अपने कॉलेज से या जिस भी एजेंट के थ्रू आप अप्लाई कर रहे हैं तो वो पहले ही पता कर लें। आप चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आया तो चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और आप कमेंट भी ज़रूर करके बताना अगर आपको कोई और इश्यूज़ आ रहे हैं या अगर आपका कोई डाउट है। तो जो नेक्स्ट बहुत बड़ा अपडेट आया जो प्रपोज़ किया गया है यूके गवर्नमेंट की वजह से, जिसकी वजह से शायद लोग यहाँ यूके के अंदर ना आए, वो आपका है I L R. तो लोग यहाँ पर सोचते हैं कि अपनी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद स्पॉन्सर्ड जॉब सर्च करेंगे और उसके बाद अपना जो पाँच साल का वीज़ा है और I L R में कन्वर्ट हो जाएंगे। वो अभी जो टाइम था five year to eight year propose किया है, वो अभी फाइनल नहीं है। तो काफ़ी सारे जो चैनल्स मैं देख रहा था लोग ये कह रहे थे कि वो हट गया है, या काफ़ी सारे बच्चों को जो है वो डराने की कोशिश करी जा रही है कि I L R जो है वो एट ईयर्स हो जाएगा। तो अभी ऐसा ऑफिशियली गवर्नमेंट ने नहीं किया है, बट ये प्रपोज्ड है। तो उसके अंदर वो चेंजेस आप कर सकते हैं कि आपको स्पॉन्सर्ड जॉब जो फाइव इयर्स था वो एट इयर्स आपको स्पॉन्सर्ड वीज़ा या टीयर टू वीज़ा पे रहना पड़े और उसके बाद आप I L R यहाँ यूके के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस जो ऑलरेडी ही अदर कंट्रीज से कंपेयर किया जाए बहुत ज़्यादा टफ है, वो अभी और ज़्यादा टफ शायद हो सकता है। इमिग्रेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा आगे हैं यूके के अंदर। बहुत बड़ा अपडेट आया वो ये आया है कि जी सी सी जो कंट्रीज़ हैं उनको अब यहाँ पर यूके के अंदर विजिटर वीज़ा जो है वो अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। उनके लिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉनिकली ईमेल सिस्टम जो वो आप ऑनलाइन और मोबाइल ऐप के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं, जो जिसकी कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली आपकी थर्टी पाउंड्स के करीब होगी। तो इसके अंदर जो कंट्रीज़ आती हैं वो आपकी आती है बहरीन, वो आपकी आती है कुवैत, वो आपकी आती है ओमान, कतर आपकी, सऊदी अरेबिया, यू ए ई आपका उसके अंदर आता है। तो वो इलेक्ट्रॉनिकली वीज़ा मिलेगा जो ईमेल के ऊपर ही उनको मिल जाएगा, जिसकी मैक्सिमम वैलिडिटी जो होगी वो टू इयर्स होगी। उस टू इयर्स के अंदर वो मैक्सिमम कितनी भी बार आ सकते हैं जा सकते हैं, वो मल्टी एंट्री के लिए वीज़ा होगा। तो वो सारी डिटेल्स यूके वी आई की जो है वो वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल हो चुकी हैं और वो अब काफ़ी स्पीड अप कर देगा प्रोसेस वीज़ा एप्लीकेशंस का। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। इससे पहले भी अगर आपको किसी भी आपको लंदन घूमने आना है या फिर आपको विजिटर वीज़ा अप्लाई करना है तो उससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाई है, तो आप क्लिक कर सकते हैं वीडियो के एंड में। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.